हेलो एवरीवन, आज हम लोग देखने वाले हैं sign rule. Sign rule additions के लिए कैसे वर्क करता है, सब्ट्रैक्शंस के लिए कैसे वर्क करता है, मल्टीप्लिकेशंस के लिए कैसे वर्क करता है और डिवीजन के लिए कैसे वर्क करता है। क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि मैथ्स में सबसे इंपॉर्टेंट रोल अगर कुछ प्ले करता है तो वो होता है साइन। अगर आप एक भी साइन कहीं पे मिस्टेक कर देते हैं तो आपका पूरा बना बनाया सॉल्यूशंस क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। तो इसलिए अगर आपका कोई डाउट है साइन में तो इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखें, जिससे आपका ये डाउट हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। तो चलिए सबसे पहले हम लोग देखते हैं एडिशंस के लिए। एडिशंस के लिए क्या रूल है, तो हम यहाँ पे हर एक डिजिट के पहले plus minus लिखेंगे। देखिए कोई डिजिट अगर यहाँ पे सेवन लिखा हुआ है तो इसके पहले प्लस साइन होता है, बट यहाँ पे हम साइन बता रहे हैं तो हम प्लस साइन लिखेंगे, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे हर एक में आपको साइन मिलेगा, जो डिजिट प्लस में है उसके पहले भी साइन आपको मिलेगा। तो बीच में आप देखिए, बीच में क्या आपके पास यहाँ भी प्लस है और यहाँ भी प्लस है, तो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे सेवन, और ये दोनों प्लस है तो प्लस प्लस अगर होता है तो क्या हो जाता है प्लस, और ये हो जाएगा सिक्स, तो सेवन प्लस सिक्स कितना होगा थर्टीन, ये तो नॉर्मल है। अब यहाँ देखिए ये तो माइनस सेवन है तो पहले आप लिखिए माइनस सेवन, उसके बाद यहाँ पे ये प्लस है और माइनस है तो प्लस इंटू माइनस क्या हो जाएगा माइनस, और ये हो जाएगा सिक्स। अब देखिए दोनों के पास सेम साइन है, अगर दोनों के पास सेम साइन होता है तो ऐड होता है, और साइन हम लोग क्या लिखेंगे माइनस, ठीक है। थर्ड नंबर देखिए, थर्ड नंबर में क्या है, पहले तो प्लस है तो पहले हम लोग प्लस सेवन लिख लिए, उसके बाद यहाँ प्लस इंटू माइनस है, दो साइन है ना तो प्लस इंटू माइनस क्या हो जाएगा माइनस, और यहाँ पे है सिक्स, तो सेवन माइनस सिक्स कितना हो जाएगा वन। अब यहाँ देखिए ये है माइनस सेवन माइनस सेवन, और यहाँ पे होगा प्लस प्लस है तो इट मीन्स प्लस ही होगा सिक्स। अब इस टाइप में बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज करते हैं कि ये इसको लिख देते हैं माइनस थर्टीन, जो कि गलत है। देखिए जब भी आप कैलकुलेशंस करते हैं तो दोनों डिजिट का साइन देखना है, इसका साइन क्या है नेगेटिव साइन है, ये सेवन, और ये किसमें है पॉजिटिव में है। अगर दोनों डिफरेंट साइन हो तो आपको सब्ट्रैक्ट करना है, तो सेवन माइनस सिक्स कितना हो जाएगा वन। बट ये ध्यान रखना है कि जो बड़ा डिजिट होगा उसका साइन लगाना है, बड़ा डिजिट यहाँ क्या है सेवन, तो यहाँ पे आपको लगाना होगा माइनस। इस टाइप से आप एडिशन रूल में वर्क कर सकते हैं। अब हम लोग बात करते हैं सब्ट्रैक्शंस में कैसे वर्क करता है। सब्ट्रैक्शंस के लिए देखिए ये सेवन प्लस में है तो हम लोग सेवन लिखेंगे, और यहाँ पे प्लस इंटू माइनस है, माइनस प्लस, तो माइनस प्लस माइनस होता है सिक्स, तो सेवन माइनस सिक्स कितना हो जाएगा वन, ठीक है। यहाँ देखिए पहले तो माइनस सेवन है, माइनस सेवन, और मिडिल में माइनस और माइनस है तो माइनस माइनस क्या होता है प्लस, और यहाँ पे हो जाएगा आपके पास सिक्स। फिर से वही चीज है कि दो डिजिट है, एक प्लस में है एक माइनस में है, तो पहले तो सब्ट्रैक्ट होगा सेवन माइनस सिक्स वन, और बड़े डिजिट का साइन क्या है नेगेटिव, तो ये आ जाएगा नेगेटिव। यहाँ पे देखिए सेवन है पहले तो हम लोग पहले सेवन लिखेंगे, और यहाँ पे माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, सिक्स, तो ये क्या हो गया आपके पास थर्टीन। फोर्थ नंबर में क्या है कि ये माइनस सेवन है और यहाँ पे माइनस प्लस, तो माइनस प्लस क्या हो जाएगा ये आपका माइनस, तो माइनस आ जाएगा आपके पास सिक्स। और दोनों में अगर नेगेटिव साइन है, सेम साइन में सम होता है, मीन्स ऐड करना है, तो ये कितना आ जाएगा माइनस थर्टीन। ओके, अब हम लोग देखते हैं मल्टीप्लीकेशंस में कैसे वर्क करता है। फिर लास्ट में हम आपको बताएंगे कि कहाँ पे स्टूडेंट सबसे ज्यादा मिस्टेक करता है और कहाँ पे ज्यादा कंफ्यूजन होता है स्टूडेंट का, वो भी बताएंगे। यहाँ पे देखिए सेवन प्लस में है और सिक्स भी प्लस में है। अगर दो डिजिट को आप प्लस में है और उसको अगर इंटू करते हैं तो इसका रिजल्ट कितना आने वाला है फोर्टी टू, और वो किस में आएगा सेवन सिक्स फोर्टी टू, वो प्लस में ही रहेगा। ठीक है, अब यहाँ देखिए यहाँ भी सेम साइन है, तो सेम साइन को अगर हम लोग मल्टीप्लीकेशन करते हैं तो वो फोर्टी टू और ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, मीन सेम साइन में प्लस साइन लगाना है। और अगर डिफरेंट साइन हो, एक प्लस हो एक माइनस हो, तो फोर्टी टू होगा बट plus minus minus, और यहाँ पे सेवन सिक्स कितना हो जाएगा फोर्टी टू और यहाँ भी माइनस। अब हम लोग देख लेते हैं Division में। Division और Multiplication का sign rule सेम होता है। अगर दोनों सेम है, पॉजिटिव है, इसको आप क्या लिखेंगे एट अपॉन फोर, और यहाँ से ये कैंसिल होगा तो कितना आ जाएगा टू, दोनों प्लस में है इसलिए। यहाँ पे देखिए क्या है माइनस एट और माइनस फोर, हम लोग इसको कैसे लिखेंगे minus eight upon minus four. तो देखिए माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा और इसको डिवाइड कीजिएगा तो कितना आ जाएगा टू। तो देख रहे हैं आप सेम साइन में प्लस आ रहा है। अगर डिफरेंट साइन हो तो कैसा होगा, ये होगा आपके पास एट अपॉन माइनस फोर, तो ये तो टू से डिवाइड होगा तो ये आ जाएगा टू, और नीचे हो या ऊपर माइनस माइनस होगा, सेम इसका भी कितना हो जाएगा माइनस टू। तो यहां तक समझ लिए। अब देखिए कि स्टूडेंट सबसे ज्यादा कंफ्यूज कहाँ करता है वो हम आपको बताते हैं। ठीक है, देखिए यहाँ पे सबसे ज्यादा स्टूडेंट कंफ्यूज करता है। देखिए यहाँ पे जो आपको दिख रहा है ना, ये माइनस और ये माइनस, तो स्टूडेंट क्या करता है इसको बोलता है माइनस माइनस प्लस। ठीक है, बट यहाँ पे हम लोग आउटपुट में रिजल्ट में क्या लिखे हैं, रिजल्ट में लिखे हैं माइनस, ये समझ में आ रहा है। बट यहाँ पे आप आइए, यहाँ पे भी हम लोग बोलते हैं माइनस माइनस प्लस, बट यहाँ पे देखिए हम लोग साइन में क्या लिखे हैं प्लस। अब दोनों में आपको क्या डिफरेंस दिख रहा है, यहाँ पे माइनस माइनस प्लस अगर बोलते हैं तो एक्चुअल में यहाँ प्लस लिखते हैं, यहाँ पे हम लोग प्लस लिखे हैं, बट यहाँ पे हम लोग माइनस माइनस प्लस बोलते हैं तो यहाँ पे हम लोग प्लस नहीं लिखते हैं, केवल डिजिट को प्लस करते हैं, बट साइन जो होता है वो माइनस ही होता है। ये दिख रहा है आपको माइनस। तो बहुत सारा स्टूडेंट यहाँ पे ये चीजें बहुत ज्यादा कंफ्यूज करते हैं। ठीक है, बट अगर आप यहाँ पे देख रहे हैं ये साइन, तो माइनस इंटू plus minus आप यहाँ पे लिखेंगे, बट इस केस में देखिए अगर आप यहाँ पे प्लस है और यहाँ पे माइनस है तो plus minus minus तो फिर माइनस हो जाना चाहिए, बट नहीं, एडिशंस और सब्ट्रैक्शंस के केस में जब दो डिफरेंट साइन हो तो उसमें हम लोग बड़े डिजिट का साइन पुट करते हैं। यहाँ पे बड़े डिजिट का साइन, ऐसा नहीं कि plus minus minus कर देंगे तो, तो यहाँ भी माइनस हो जाएगा, यहाँ भी माइनस हो जाएगा, तो गलत हो जाएगा। वैसा आपको नहीं करना है, ठीक है। तो ध्यान रखना है कि plus minus minus प्लस जो करते हैं हम लोग वो मल्टीप्लिकेशंस में करते हैं और उसमें लिखते भी हैं, ठीक है। बट एडिशंस और सब्ट्रैक्शंस में ये रूल लागू नहीं होता। यहाँ पे हम लोग डिजिट को ऐड सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, बट साइन जो है वो डिजिट के अकॉर्डिंग होता है। अगर यहाँ नेगेटिव साइन बड़ा है तो नेगेटिव होगा, पॉजिटिव साइन बड़ा है तो पॉजिटिव होगा। यहाँ पे अगर सेम साइन है तो नेगेटिव आएगा, यहाँ पे तो ये तो पता ही है आपको। तो I hope ये सारा साइन आपको क्लियर हुआ होगा। अब एक दो चीज और बच गया है जिसको हम बता देते हैं। जनरली अगर माइनस वन पे अगर कुछ पावर होता है, ठीक है, अगर माइनस वन पे पावर ऑड है, ऑड का मीनिंग पता है ना, एग्जाम्पल हम लोग बता देते हैं अभी हम आपको, ठीक है। तो वैल्यू कितना वन होगा। एग्जाम्पल देख लीजिए, suppose minus one to the power five लिखे हम, तो इसका वैल्यू कितना आने वाला है, माइनस वन, ठीक है। सेकेंड कि अगर माइनस वन का पावर इवेन होगा, minus one to the power even, तो क्या वैल्यू होने वाला है, तो वैल्यू होने वाला है प्लस, इवेन होगा तो प्लस। और थर्ड केस कि अगर वन है, वन का पावर कुछ भी होगा, मान लीजिए वन का पावर कुछ भी मीन्स हम एन लिख दिए, ठीक है, तो इसका वैल्यू हमेशा वन ही होगा, इसके पास तो साइन नेगेटिव पॉजिटिव है ही नहीं। तो यहां से आपका क्या है कि ये सारा नेगेटिव का रूल और पॉजिटिव का रूल ऐसे वर्क करता है। एक चीज और है, उसको भी आप देख लीजिए यहाँ छोटा सा, कि अगर ब्रैकेट है और ब्रैकेट के पहले अगर कुछ माइनस होता है तो वो ब्रैकेट के अंदर मल्टीप्लाई होता है। इट मीन्स अगर हम ए माइनस बी यहाँ पे लिखे हुए हैं, ए माइनस बी, तो ये कैसे वर्क करेगा वो देखिएगा आप, ठीक है। अगर हम लोग ये ब्रैकेट को रिमूव करेंगे तो ये क्या आ जाएगा आपके पास, ये माइनस इस, ये माइनस हो जाएगा और ये हो जाएगा प्लस, ऐसे करके ये वर्क करता है। इतना ही sign Rule बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो यूज होता है। I hope ये सारा चीजें आपको समझ में आया होगा, बट अभी भी अगर आपका कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और चैनल पे न्यू है, चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको इसी टाइप का वीडियो नेक्स्ट टाइम मिल सके। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।